नमस्कार दोस्तों, मैं विपिन आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल में। अगर आप कोई सेकंड हैंड गाड़ी लेना चाहते हैं तो <clears throat> देखिए, सेकंड हैंड गाड़ी बिल्कुल ले सकते हैं। मैंने भी एक सेकंड हैंड गाड़ी लिया है। मेरे पास जेन स्टीलो 2011 मॉडल है, पेट्रोल मॉडल। मैंने सीएनजी नहीं ली because आप अगर सेकंड हैंड गाड़ी ले रहे हैं तो मैं आपको सिर्फ यही सजेस्ट करूंगा कि आप कृपया करके आप पेट्रोल गाड़ी लें, सीएनजी गाड़ी मत लें। क्योंकि देखो, सीएनजी अगर कोई अपनी गाड़ी में लगाएगा तो वो किस लिए लेता है, किस लिए लगाता है सीएनजी पे गाड़ी? चलाने के लिए। वो बहुत ज़्यादा चलाएगा, उससे उसका इंजन, ऑब्वियसली उसका इंजन जितना चलेगा उतनी उसकी पावर कम होती जाती है। तो वैसे ही अगर आप पेट्रोल गाड़ी लेंगे तो इंजन में आज भी जान रहती है। मेरी ये गाड़ी बहुत अच्छी चल रही है। अभी मेरे को 5000 किलोमीटर मैंने चलाई होगी एक साल में। एक साल पहले ही ये गाड़ी मैंने ली थी। <clears throat> तो आइए बात करते हैं सेकेंड हैंड गाड़ी लेते वक्त आप किन किन चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ आप ध्यान रखिए, आप सबसे पहले डॉक्यूमेंटेशन चेक करिए, गाड़ी के डॉक्यूमेंट पूरे हैं या नहीं, एसी, चेसिस नंबर और आपका इंजन नंबर कृपया करके मैच करिए। हर गाड़ी में होता है, इंजन की तरफ लिखा होता है, आप मैच कर सकते हैं। बाकी एंड में इस वीडियो में पूरा दिखा दूंगा कि चेसिस नंबर कहाँ लिखा होता है, रस्टिंग कैसे चेक करते हैं, टायर वगैरह कैसे देखते हैं गाड़ी के, और पिलर्स वगैरह आप देख सकते हैं, एंड इंजन चेक करना, ये मैं वीडियो के एंड में आपको दिखा दूंगा। तो पूरी वीडियो देखिए अगर आप सेकंड हैंड गाड़ी खरीदना चाहते हैं, because ये मेरी सेकंड गाड़ी है, फर्स्ट गाड़ी नहीं है। एंड ये इस गाड़ी में भी मेरा खर्चा निकला था जब मैंने ये गाड़ी ली थी, उसके बाद मेरा भी एटलीस्ट 10,000 का खर्चा हुआ था, तब ये गाड़ी मेरे लायक बनी है। हर किसी को अपने लायक अगर गाड़ी बनानी है, फर्स्ट आपको सेकंड हैंड गाड़ी खरीदनी है, फिर अगर आपको अपने लायक बनानी है तो उसमें आपको थोड़ा बहुत पैसा लगाना पड़ता है। एक्स्ट्रा मॉडिफिकेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे टच स्क्रीन, वूफर्स लगाना और लाइटिंग करना, ये सब नहीं, LED light लगाना, ये सब नहीं लगाई मैंने, ओनली काम की चीज़ लगाई है because मुझे अपनी फैमिली के पर्पज़ से गाड़ी चाहिए थी। एंड ऑब्वियसली मुझे शौक़ है ड्राइविंग करने का, तो मैं इसलिए मैंने ये गाड़ी ली थी। चलिए बात करते हैं सेकंड चीज़, डॉक्यूमेंटेशन आप चेक करिए, चेसिस नंबर आरसी पे देखिए कितने ऑनर है, जितना वो बता रहे हैं उतने ऑनर की गाड़ी है। मेरी गाड़ी सेकंड ऑनर है, मैंने ली थी ये वाली गाड़ी, और इससे पहले जो मैंने ली थी वो शेवरोलेट स्पार्क ली थी, जो कि फर्स्ट ऑनर गाड़ी थी, और ये सेकंड ऑनर गाड़ी है। तो वो गाड़ी से लाख गुना अच्छी गाड़ी मेरे को ये मिली है, जबकि ये सेकंड ऑनर गाड़ी है। तो आप ऑनर पे मत जाइए, गाड़ी की कंडीशन चेक करिए अगर आप सेकंड हैंड गाड़ी ले रहे हैं तो। सेकंड चीज़ आप देखिए, इंजन बहुत इंपॉर्टेंट है। इंजन का ब्लो बैक चेक करिए, गाड़ी को एक्सीलरेट करके देखिए पीछे से धुआं तो नहीं दे रही है। जो जो देखो बेसिक आप चीज़ें चेक कर सकते हैं वो आप चेक करिए। बाकी आप एक मैकेनिक भी लेके जाइए, मैं भी लेके गया था, वो आपको बारीकी से चेक करके बताएगा कहीं क्लच में कुछ हार्डनेस तो नहीं है, कहीं क्लच का काम नहीं आ रहा। देखो वो भी थोड़ा मोटा काम हो जाता है, 5-7 हज़ार का काम आपका निकल जाएगा अगर आपका क्लच थोड़ा हार्ड चल रहा है या फिर क्लच में कोई प्रॉब्लम है तो। तीसरी चीज़ आप चेक करिए टायर्स। टायर्स बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि देखो 12-15 हज़ार के टायर आते हैं नए चारों, तो बेटर है कि आप चेक करिए और कितने टायर बचे हुए हैं। जैसे मेरी गाड़ी में एटलीस्ट 50 to 60% tyre बचे हुए हैं तो जब मैंने गाड़ी ली थी, और अभी भी लगभग उतने ही बचे हैं because 5000 kilometre में कुछ नहीं घटता। और बाकी बेसिक चीज़ें यही होती हैं। और देखिए सबसे बड़ी चीज़, लोग कहते हैं कि डीलर से गाड़ी नहीं खरीदनी चाहिए। मैंने डीलर से गाड़ी खरीदी है, दोनों गाड़ी डीलर से खरीदी है। एक का एक्सपीरियंस बहुत ख़राब रहा है और एक का बहुत अच्छा रहा है। तो ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम कैसे चेक कर रहे हैं गाड़ी को, हम कितना चेक कर रहे हैं, उसके हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये चीज़ ही मैं इस वीडियो में बताना चाह रहा हूँ कि हर डीलर ख़राब नहीं होता और हर डीलर <clears throat> की गाड़ी भी ख़राब नहीं होती, बस आपको चेक करना आना चाहिए। अब वो चेक कैसे करोगे वो आप देख लेना, ये चीज़ें मैं बता रहा हूँ। इस हिसाब से अगर चेक करोगे तो गाड़ी अच्छी निकलेगी, कहीं रस्टिंग नहीं होनी चाहिए, वो भी चेक कर लेना गाड़ी के। और अगर देखो मीटर बैक, सबसे मेन चीज़ आती है मीटर बैक गाड़ी की। मुझे पता है मेरी गाड़ी का, जो मैंने गाड़ी ली है इसका मीटर बैक है, लेकिन गाड़ी एकदम साउंडलेस है, इंजन एकदम परफेक्ट है, इसीलिए मैंने गाड़ी ली और कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी तक गाड़ी में, ना कोई हीटिंग इशू है ना कुछ है। सो ज़रूरी नहीं है कि लाख 1.5 लाख किलोमीटर अगर गाड़ी चली है तो उसका इंजन ख़राब है, नहीं। मारुति, स्पेशली मारुति का इंजन कभी ख़राब नहीं होता, वो 3 लाख किलोमीटर भी चल जाते हैं तब भी कुछ नहीं होता, अगर टाइम टू टाइम उसकी सर्विस कराई जा रही है तो। एंड लास्ट पॉइंट ये है कि आप देखो सारे, आप सब कुछ चेक कर लीजिए, जैसे कि पेडल्स आपके ज़्यादा घिसे हुए तो नहीं है, गियर लीवर ज़्यादा घिसा हुआ तो नहीं है। ये सारी चीज़ें मैं आपको एक वीडियो अभी एंड में आपको दिखा दूंगा कि मेरी गाड़ी में क्या क्या है क्या क्या नहीं है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको अपनी गाड़ी के बारे में दिखा देता हूँ। देखिए बात करें इंटीरियर की तो देखिए गाड़ी का इंटीरियर मेरी गाड़ी का इंटीरियर बहुत साफ़ सुथरा है और गाड़ी बिल्कुल नीट एंड क्लीन मिली थी मुझे, जिस कंडीशन में है इसी कंडीशन में मिली थी। आप देख लो, पेडल्स भी चेक कर लो, पेडल्स भी घिसे हुए हैं, ऑब्वियसली 1 लाख से ऊपर चली हुई है, लेकिन डीलर ने मुझे जो कह के बेचा है वो गाड़ी बेचा है कि गाड़ी आपकी चली हुई है 75,429 किलोमीटर, ठीक है जी। तो ये डीलर ने मुझे कह के भेजा है 75,000 आपकी गाड़ी चली हुई है। तो देखो ट्रस्ट करना पड़ता है because आप गाड़ी ले रहे हैं, लेकिन आप गाड़ी की कंडीशन चेक करिए सिर्फ। आप ये मत देखिए मीटर कितना बोल रहा है, आप ये मत देखिए कि गाड़ी चली हुई कितनी है, कितनी घिसी हुई है। अगर चलने में गाड़ी स्मूथ है, सारी चीज़ें स्मूथ है, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी आगे। और डॉक्यूमेंटेशन चेक करिए और 100% आपको गाड़ी अच्छी मिल सकती है सेकेंड हैंड। ये सब भ्रम है कि गाड़ी अच्छी नहीं मिलती है, देखिए फर्स्ट और मेरा भी फर्स्ट एक्सपीरियंस कुछ अच्छा नहीं रहा, मेरा सेकंड एक्सपीरियंस अच्छा रहा because देखिए एक्सपीरियंस हो गया था मुझे गाड़ी चलाने का, तो इसलिए मैंने खुद ने भी चेक करी थी गाड़ी एंड मैं मैकेनिक भी लेके गया था जिससे मैंने चेक कराई थी। तो ये सब है। देखिए गियर लेवल भी काफ़ी हद तक घिसा हुआ है, लेकिन स्टिल गाड़ी अच्छी है, चलने में अच्छी है। बाकी मैं बाहर से दिखा देता हूँ आप लोगों को कंडीशन अपनी गाड़ी की। ये देखिए टायर्स भी देख लीजिए, एटलीस्ट 50% टायर है। फ्रंट से मैं दिखा देता हूँ गाड़ी, ये देखिए बिल्कुल साफ़ सुथरी गाड़ी है और कहीं से भी। और ये गाड़ी मुझे ऐसी ही मिली है जैसी आप देख रहे हैं, कहीं भी कोई इशू नहीं है। देखो इंजन की कंडीशन भी मैं दिखा देता हूँ, इंजन भी मुझे सेम ऐसा ही मिला है, बिल्कुल साफ़ सुथरी कंडीशन में था। अभी थोड़ा गंदा हो गया because बारिश का टाइम चल रहा है और गंदा तो हो ही जाता है इंजन। एंड मैंने बस गाड़ी में कितना खर्चा किया ये मैं आपको बता दूंगा। ये देखिए इंजन ऑयल इसका पूरा है, गाड़ी में ऐसा सच कोई खर्चा नहीं किया है। एंड लास्ट थिंग, देखिए गाड़ी का तो पता आपको चला कर ही लग सकता है। अगर आप सोचें कि लुक एंड फील देख के आप गाड़ी ले लेंगे तो ऐसा नहीं होता, because मेरा भी first experience look and feel देख के ही ख़राब हुआ था। हाँ जी, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको कोई भी क्वेरी है सेकेंड हैंड गाड़ी के रिगार्डिंग तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। बाकी प्राइस मैं इस गाड़ी का बता देता हूँ आपको। ये गाड़ी मुझे पड़ी थी 95,000 with insurance with transfer. Second owner गाड़ी है, मैं इसका थर्ड ओनर हूँ और गाड़ी ट्रांसफ़र हो गई थी विद इन 1 मंथ, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई और पैसे मैंने उनको कैश ही दिए थे। एंड उसके बाद मैंने इसमें 10,000 रुपये लगाए थे। बाकी देखो, अगर आप जानना चाहते हो कि मैंने क्या क्या खर्चा कराया था तो आप प्लीज़ कमेंट करिए, मैं आपको 110% आपको रिप्लाई भी दूंगा और आपको बताऊंगा कि मैंने कौन कौन से खर्चे किए हैं और इसके लिए एक सेपरेट वीडियो भी बना देंगे अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे तो। यही था कुछ था इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।